नमस्कार, इस वीडियो में आपका स्वागत है इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊँगा बहुत ही खूपसूरत मश्वूर गाना जिन्देगी का सफर from the 1970 film सफर ये कीबोर पे कैसे बजाते हैं इसके म्यूजिक डिरेक्टर तो कल्यान जी भाई, आनन जी भाई मैं दिखाऊँगा आपको इसमें कॉर्क के कौन सा रिदम यूज़ कर सकते हो इसका प्रिल्यूड दिखाऊँगा, इंटल्यूड दिखाऊँगा, मुखडा, अंत्रा, कॉर्ड, सब कुछ बजा के दिखाऊँगा और ये वीडियो देखने के बाद आप भी बजा सकोगे गाना अब सबसे पहले ये गाने के लिए रिदम मैं कॉर्क का प्ये 600 यूज़ करता हूँ और इस कॉर्क के प्ये 600 में इंडियन पैक में एक एविलेबल है इसका स्टाइल और ये स्टाइल के अंदर आप अगर वेरियेशन टू यूज़ करोगे तो ये ऐसे है वेरियेशन उसका और इस वेरियेशन पे जिन्दगी का सफर आप बजा सकोगे इसमें आटो अकम्पनिमेंट जो है वो एफ शार्प में ऐसा है तो ये चल जाएगा इसमें अब मैं इस गाने का आपको प्रिलीड बजा के दिखाता हूँ अब पहले बजा के दिखाऊंगा और फिर बात में स्लो मोशन में एक्स्प्लेंड करता हूँ क्या किया और क्यूं किया तो ये है ऐसे गाना चालोगा एफ शार्प का है जिन्दगी का सफर है ये कैसा सफर कोई समझा नहीं कोई जाना नहीं जिन्दगी का सफर और यहां से गाना चालो होता है अच्छा अभी ये गाना है एफ शार्प में तो ये है एफ शार्प का कोड़ एफ शार्प एशार्प और सी शार्प तो गाना एफ शार्प से चालो होता है जिन्दगी का सफर ये सफर सफर में जाता है E ये है E का कॉर E, G-Shop और B है ये कैसा सफर पूरा ये रहेगा कोई समझान ये नहीं में वापस आ जाएगा F-Shop कोई जाना नहीं अब जैसा उनका किशार कुमार जी का नहीं खतम होता है या आपके जो भी सिंगारे उनका नहीं खतम होएगा ऐसे आप चालू करना यहां से ये तीन कीज़ और जैसे ये वाली की दबाऊगे आप पीछे रिदम चालू कर देना ऐसे वापस दीखा दाऊं और फिर इसमें जो नेक्स्ट है ऐसे एक बार दीखा दाऊं इसे बजाएंगे मूग तो यहां पर इदम चालू होगा फिर ये का कॉड़ बढ़ेगा एक बार दीखा दों वापस अब इस गाने का आपको मुख़ा दिखा दों यह गाना है यह हो गया इसका पहला लाइन अब इसका सिकंड लाइन अभी आपको इसका इंटलीड दिखा दाऊं मैं सिर्फ इसका फर्स्ट इंटलीड बजाने वाला हूं सेकंड अभी नहीं बजा रहा हूं अगर ये वीडियो पबलिक को बहुत पसंद आया और उन्होंने रिक्वेस्ट किया कि दूसरा भी दिखा तो फिर दूसरा दिखाऊंगा तो अभी पहला इंटलीड में बजा के दिखाता हूं एक बार और फिर बाद में स्लो मोशन में समझाऊंगा ये इससे बजेगा फिर यहां से अब इसका अंतरा चालू है अब इसका इंटलीड पीस में स्लो मोशन में दिखाता हूं म्यूजिक के साथ काफी आसान है तो ज्यादा की समझाने का जरूत नहीं पड़ेगा ये इससे बढ़ेगा कोई जाना नहीं कर दो जाना नहीं सबसे पहला लाइग जिंदकी सो कर दो ओत जिंदकी सो करो कर तेर कर दो वोगा, पे टेड़ा यह तो फिर वापस जाएंगे फिर पर किधर में वापस उसे मुखड़े वाला रिटीव ना जाएगा अब इसके अंत्रे में एक फिलर पीस है जो बहुत ही खुबसूरत है और वो फिलर पीस बजाना जरूरी है तो वो दो लाइन को कनेक्ट करने के लिए आपको दिखाता हूं कौन सा एक बार बजाके फिर बाद में फिर स्लोर दिखाता हूं धीरे से की यह वाला पीस बजाना जरूरी है तो कनेक्शन नहीं होगा ठीक से ओके तो ऐसे बज़ेगा हसते हसते जमाने से जाएंगे हम फिर यहांसे यहांसे गाना चलोगा अभी इस गाने के आपको कॉट्स दिखाता हूं इसके मुखडे में खाली दो कॉट्स आएंगे एफ शाप और ई यह है एफ शाप एफ शाप एफ शाप और सी शाप और यह है इई इई जी शाप और बी ओके सिर्फ यही दो कॉट्स आएंगे तो स्टार्टिंग में एफ शाप से होगा अगर यहां पर सूर्फ चेंज होता है यही हुआ है यह कैसा सफर्फ पूरा ही रहेगा वही सम्झान ही अबस एफ शाप और यहां पर सूर्फ यहां पर सूर्फ चेंज होआ यही सम्झान ही कोई जाना नहीं फिर वापस सेकंड लाइन में भी सेम है यह कैसी डगर पूरा एफ शाप चलते हैं सब मगर कोई सम्झान ही कोई जाना अब इसके अंत्रे में सारे एफ शाप स्केल के स्टेंडर कोड आएंगे प्लस इयाएगा अभी एफ शाप के लिए है यह फ शाप फ शाप का तो यह एक बी का कोड आएगा इसमें यह बी डी शाप और एफ शाप और यह यह इसमें C शाप का कोड आएगा इसमें C शाप F और G शाप एफ शाप B यह तो ऐसे भी B बच सकता है यह तो फिर यह C शाप आय तो ऐसा भी C शाप बच सकता है और E यह तो यह E यह चार कौड इसमें आएगे इसके quads एक बार अंत्रे के साथ बजा के दिखाता हूं तो आपको अंदाद आएगा exactly आप देखना कैसे बचते हैं को बहुत यार हम दे दिया मत से भी महाबत निभाएंगे हम देखा जिन्दगी को बहुत यह पुरा F-sharp यह C-sharp ने दिया C-sharp स्टार्टिंग दिया स्टार्टिंग होता है C-sharp से बात में F-sharp में चेंज होता है मौत से भी महाबत निभाएंगे हम यह B है यह E है और यह F-sharp है रोते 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 वापस रोते रोते में सेम तिरो है एफ शब रोते रोते जमाने में आसी शब यह मगर हसते बी तेजा माईने से वापस बी जाएंगे हम फिर जाएंगे पर किधर में वापस सेम मुखड़े वाले chords और मैं हमेशा बोलता हूँ है अगर आपने chords सही बजाए है तो आपको गाना सुना ही देना चाहिए पीछे तो अभी एक काम करते हैं देखो मैं original music के tempo के साथ पीछे सिर्फ chords बजाऊंगा पहला खाली first word गा के मैं छोड़ दूँगा आप अपने मन में गाओ और ये chords को follow करने का try करो देखो आपको सुना ही देगा गाना अभी मैं अंत्रे से चालू करता हूँ देखो संदकी अभी मैं आपको संदकी आपको संदकी आपको संदकी कर दो कर दो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो जैसे ही मैं कोई नया वीडियो पोस्ट करूंगा आप कोई तला होएगी मेरी थोड़ी होसला अवजाई हो जाएगी और बस कुछ न